प्रेज the Lord. मैं ब्रदर ShivShankarTiwari आज एक बाइबल का दृष्टांत आपके सामने रखना चाहता हूँ। मेरे साथ पढ़ेंगे लूका की किताब, उसका तेरहवां अध्याय और उसकी छठवीं आयत। यहाँ पर लिखा है, फिर उसने यह दृष्टांत भी कहा, किसी की अंगूर की बारी में एक अंजीर का पेड़ लगा हुआ था। वह उसमें फल ढूँढने आया परंतु न पाया। तब उसने बारी के रखवाले से कहा, देख, तीन वर्ष से मैं इस अंजीर के पेड़ में फल ढूँढने आता हूँ परंतु नहीं पाता। इसे काट डाल कि यह भूमि को भी क्यों रोके रहे। उसने उसको उत्तर दिया, हे स्वामी, इसे इस वर्ष और रहने दे कि मैं इसके चारों ओर खोद कर खाद डालूं। यदि आगे को फले तो भला, नहीं तो उसे काट डालना। आज ये वचन हम सबसे एक गंभीर बात करना चाहता है। इस दृष्टांत से हम कुछ इस तरह से समझते हैं कि आज प्रभु यीशु मसीह में हमें आए हुए तीन वर्ष हो चुके हैं। हम एक उस वृक्ष की तरह हैं जो एक गार्डन में लगाए गए और हर वर्ष परमेश्वर जो है हमसे अपेक्षा करता है कि हम फलवंत होंगे। यहाँ पर लिखा है कि वो कहता है कि वह उसमें फल ढूँढने आया परंतु ना पाया। ठीक है, वो कहता है मैं तीन वर्ष से मैं इस अंजीर के पेड़ में फल ढूँढने आता हूँ परंतु नहीं पाता। तीन वर्ष हो चुके हैं प्रभु यीशु मसीह में आए। पहला साल निकल गया, हम फल लेकर नहीं आए, परमेश्वर निराश हुआ। दूसरा साल हुआ, हम फल लेकर नहीं आए, परमेश्वर और निराश हुआ। तीसरा साल हुआ, अब परमेश्वर की आशा टूट चुकी है और वो उस गार्डन के माली से, रखवाले से, प्रभु यीशु मसीह से कह रहे हैं कि इसे काट डाल कि यह भूमि को क्यों रोके रखे। लेकिन प्रभु यीशु मसीह हमारा बिचवई है, वो हमारे लिए निवेदन करता है, प्रार्थना करता है। वो क्या कहता है परमेश्वर को कि हे स्वामी, इसे इस वर्ष और रहने दे कि मैं इसके चारों ओर खोद कर खाद डालूं। है ना, परमेश्वर आपको फलवंत होने के लिए चारों तरफ से आपको जो है रिसोर्स प्रदान करने जा रहे हैं। आपको वचन से भर रहे हैं, अभिषेक से भर रहे हैं, महिमा से भर रहे हैं।
और इस खाद को आप प्राप्त करने के बावजूद भी, खाद जो है वो वचन और परमेश्वर के अभिषेक को दिखाता है, आशीष और महिमा को दिखाता है, जो कि आपके अंदर डीपली रूटेड खोद कर परमेश्वर डालने की बात कर रहे हैं। और उसके बाद भी अगर आप फल लेकर नहीं आते तो फिर प्रभु यीशु मसीह भी गिव अप कर देते हैं। वो कहते हैं कि यदि आगे को फले तो भला, नहीं तो उसे काट डालना। आज कलीसियाएं क्यों नहीं बढ़ रही? लोग सोचते हैं सिर्फ पास्टर की जिम्मेदारी है फल लेकर आना, आत्माओं को बचाना, लेकिन नहीं, ये जितनी पास्टर की जिम्मेदारी है उतनी आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप लोगों को अंधकार से ज्योति में लेकर आएं, नरक में जा रहे लोगों को स्वर्ग की राह में लेकर आएं, आग में झपट कर जो लोग आज उस नरक की आग में जल रहे हैं आप उन्हें बचाएं। प्रभु आपसे आशा रखते हैं। क्या आप उसे हर वर्ष निराश पे निराश कर रहे हैं? परमेश्वर को बड़ी उम्मीदें हैं, यीशु मसीह को बड़ी आशा है कि ये जो आखिरी वर्ष आपको दिया गया है, आपको वॉच करने के लिए रखा गया है, कि बहुत उम्मीद है यीशु मसीह को कि इस साल तो मेरा बेटा अपनी सोई हुई अवस्था से जागेगा, इस बांझपन से बाहर निकलेगा और मेरे लिए वो फल लेकर आएगा, मेरे सुसमाचार को इस पृथ्वी की छोर तक बांटेगा। प्रभु यीशु मसीह आज हम सबको जागृत करे। Praise the Lord. अगर आपकी कोई गवाही या प्रार्थना निवेदन है, आप मुझे 6395893171 पर भेज सकते हैं। Praise the Lord. जय मसीह की।